Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना बहुत अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे और हम सभी मज़े में हैं। और कल का वीडियो अगर आपने देखा है तो वो जहाँ पर एंड किया था, ये वाला वीडियो वहीं से मैंने शुरू किया है। हो रहा है शाम का टाइम और मैं कर रही हूँ थोड़ी सी डिनर की तैयारी। तो मैं लास्ट टाइम जब सब्ज़ी लेने गई थी ना, तो मैं कैबेज भी लेकर आई थी और मैंने सोचा था कि इसकी मैं सब्ज़ी कर दूँगी। वैसे कैबेज और शिमला मिर्च मेरे घर में लीस्ट पसंद की जाने वाली सब्ज़ियाँ हैं। इसको बाकी चीज़ों में डाल लें, जैसे कि फ्राइड राइस हो गया या भजिया कर दिया या पराठा कर दिया, तो पसंद कर ली जाती है। ऐसे ही कैप्सिकम भी बहुत सारी अदर रेसिपीज़ में अगर मैं उसे ऐड करती हूँ ना तो सब खा लेते हैं, बट इन दोनों की अगर मैं सब्ज़ी कर दूँ, अलग अलग भी साथ मिलाकर भी बनती है सब्ज़ी, तो नहीं पसंद की जाती। तो मैंने पूछा कैबेज बना लूँ क्या, एंड हर बार सबका आंसर था नो। बट ये कैबेज दो चार दिन से रखी हुई थी तो I thought इसे इस्तेमाल कर लेते हैं। तो आज मैं करने वाली हूँ इसका पराठा। तो पराठा करने के लिए मैंने कैबेज साफ़ कर लिया। और पराठे आप जब बनाते हैं ना, उसमें ढेर सारा धनिया एक अलग ही डायमेंशन देता है पराठे को, बहुत टेस्टी लगता है। और आपको पसंद आता है तो फिर हरी मिर्ची, अदरक, कुछ लोग लहसुन भी डालते हैं। तो ये सब चीज़ें डालने से ना पराठा और भी ज़्यादा टेस्टी भी हो जाता है, फ्लेवरफुल तो हो ही जाता है और थोड़ा ना अच्छा अच्छा लगता है, उसका टेस्ट एलिवेट हो जाता है। तो मैंने कैबेज और जो धनिया मैंने साफ़ किया था वो सब धो लिया है। कैबेज को काट के उसके अंदर जो एक कोर रहता है वो रिमूव कर लेंगे। और वैसे तो कैबेज ग्रेट करनी है, बट मैं इतना टाइम नहीं वेस्ट करने वाली हूँ। मैं सीधे ये कैबेज को ऐड करूँगी फूड प्रोसेसर के अंदर और उसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। और क्योंकि मैं सिर्फ कैबेज का पराठा बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पे कैबेज लेकर उसे प्रोसेस कर लिया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा ना ऑरेंज वाली कैरेट मिला सकते हैं, थोड़ा सा चाहें तो कैप्सिकम वगैरह मिला सकते हैं, तो थोड़ा मंचूरियन टाइप का टेस्ट आ जाता है और वो पराठे में बहुत अच्छा लगता है। बट मेरा जो कैप्सिकम था अच्छा खासा, I am sorry, ये तो कैबेज है <laughs> सॉरी, तो कैबेज काफ़ी बड़ा था तो मैं इसमें और सब्जियां नहीं ऐड कर रही हूँ ना, बहुत ज़्यादा स्टफिंग हो जाएगी और इतने पराठे मुझे नहीं बनाने। और अगले टाइम के लिए खाना मेरी कोशिश रहती है कि ना मैं you know अगले टाइम तक कैरी करूँ खाना, बट क्या करें, बच जाता है तो फिर उसको फिर वेस्ट भी नहीं कर सकते, फेंक नहीं सकते। बट मैं हर बार फ्रेश खाना बनाना पसंद करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे जो कैबेज है इसको निकाल लिया है बड़े से बर्तन के अंदर और इसमें ऐड किया है मैंने थोड़ा सा नमक, क्योंकि मैं इसका ना पानी एलिमिनेट करना चाहती हूँ, पानी मैं निकाल दूँगी क्योंकि रीज़न नंबर वन मेरे को थायराइड है, मैं कैबेज वगैरह ज़रा कम ही खाती हूँ, तो इसलिए इसका पानी हटा करके थोड़ा फिर इसको पराठे में डाल करके वो फिर मॉडरेटली आप खा सकते हो। दूसरा ये कि इसका जो पानी रहता है ना वो थोड़ा वात कारक भी होता है, तो अगर आपको नहीं पसंद है या आपको you know वात का समस्या होता है तो आप, मैं बोलूँगी कि इसको हटा ही दीजिए पानी को। तो मैंने तो इसको बेसिकली थायराइड के हिसाब से हटाया था। आप एकदम ही फ्रेश फ्रेश कैबेज इस्तेमाल करते हो और आपका दिल है उसका जूसेस रखने का तो फिर डेफिनेटली आप बिना निचोड़े भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे एक टिप देना चाहूँगी मैं आपको, जैसे मैंने अभी फूड प्रोसेसर इस्तेमाल किया, तुरंत धो दिया। सिमिलरली आप कोई भी मिक्सी के जार वगैरह इस्तेमाल करते हो ना, तुरंत धो के रख दीजिए। इससे एक फ़ायदा ये होता है कि बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है, ताज़ा ताज़ा आप धोते हो तो। दूसरा, आपकी जो जार्स है ना, उसकी वो जो मोटर रहती है अंदर, जो ब्लेड्स घूमते हैं वो अच्छे बने रहते हैं, वहाँ कुछ भी गंदगी का भी डिपॉजिट नहीं होती, तो इससे उनकी लाइफ बढ़ जाती है। और खाने में आ, मतलब जो खाना है आपने जो उसके अंदर पीसा है वो जहाँ तहाँ चिपक के सूख जाता है, तो उससे फिर बदबू भी आती है। इसलिए बिल्कुल अभी आपने आपका जार इस्तेमाल किया, अभी धो के रख दीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। मैंने थोड़ा सा हरी मिर्ची, हरा धनिया काट करके रख लिया पराठे के हिसाब से। और पराठा आज हम खाने वाले हैं मक्खन के साथ, तो सफ़ेद मक्खन मैं तैयार कर रही हूँ। जो आज का दूध था ना, दूध मैंने हटा दिया है, पतीले में सिर्फ जो मलाई है वो रह जाने दी है। ये ठंडी ही थी तो मैं इसे हाथों से फेंट रही हूँ। और जब थोड़ा सा मलाई गाढ़ी होगी, मक्खन छूटने सा लगा, तो चिल्ड वाटर इसके अंदर ऐड कर दीजिए और सफ़ेद मक्खन देखते ही देखते हो गया है तैयार। और यूँ तो आप पराठे को मक्खन, चटनी, चाय, अचार किसी भी चीज़ से खा सकते हो, बट मुझे लगता है कुछ पराठे कुछ चीज़ों के साथ ज़्यादा अच्छे लगते हैं। जैसे आलू का पराठा मुझे लगता है दही के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट देता है। सिमिलरली प्याज का पराठा अचार के साथ बहुत अच्छा लगता है। वैसे ही ये कैबेज वाला पराठा ना वाइट मक्खन और हरी चटनी के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो वाइट मक्खन मैंने इसलिए अभी ताज़ा ताज़ा निकाल लिया है, हरी चटनी मेरे पास पहले से ही रेडी थी, तो इसलिए फिर ये दोनों के साथ ही मैं आज ये जो पराठा है सर्व करने वाली हूँ। अब यहाँ पे ये जो कैबेज है इसको रखे हुए थोड़ा वक्त हो गया था, 15-20 मिनट्स जैसे, तो मैं दोनों हाथों से इसका जो पानी है एक्सेस वो निचोड़ लूँगी। मैं फिर कह रही हूँ, अगर आपको नहीं पसंद है ये स्टेप तो आप ना करें, सीधे कैबेज को ग्रेट करके आगे इसमें जो चीज़ें हम मिलाने वाले हैं वो मिला करके सीधे आप पराठा बना सकते हो। और जो इसका पानी निकला है आप चाहें तो उससे आटा गूंद सकते हैं। लाइक ये वाला आटा तो नहीं गूंधेगा, बट आप दाल में ऐड कर सकते हो, कोई दूसरा रोटी वगैरह के लिए आटा लगा रहे हैं तो वो गूंद सकते हैं। अभी ये जो कैबेज के बॉल्स तैयार हुए हैं इसे ऐड कर दूँगी मैं परात के अंदर और इसके ऊपर ऐड करेंगे आटा। और क्योंकि मैंने ये वाली जो कैबेज है इसका पानी निचोड़ दिया ना, तो हमें यहाँ पे पानी लगेगा। थोड़े मसाले कर लेते हैं। मैंने ऐड किया है थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, धनिया का पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन हाथों से क्रश करके यहाँ पर ऐड करेंगे। इसके बाद थोड़ा मैं हींग भी ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा गरम मसाला।
नमक हो गया था ख़त्म जब मैंने कैबेज में नमक मिलाया था तब, तो मैं थोड़ा मेरा नमक का जार जो है वो रिफ़िल कर लूँगी। यहाँ ऐड करेंगे नमक, कैबेज में नमक था तो अगर आप मेरी तरह से कर रहे हैं तो फिर उस हिसाब से नमक ऐड कीजिएगा। अभी जो कैबेज बॉल्स हैं इनको तोड़ते जाएंगे और थोड़ा सा ना इस तरह से कि आटे में रब होता जाए, इससे आपको आइडिया लगेगा कि आपको कितना पानी इसमें मिलाना है। क्योंकि इस कैबेज में पानी नहीं है तो पानी मिला करके आटा हम लगाएंगे, बट थोड़ा थोड़ा करके आटा डालिएगा, मतलब थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा, एकदम से ना डालें वरना गीला हो जाएगा आपका डो। और मैंने यहाँ पे कटी हुई हरी मिर्चें और जो धनिया था वो भी ऐड कर दिया है। मैंने यहाँ लाल मिर्चें नहीं डाली हैं, आप चाहें तो थोड़ा लाल मिर्ची भी डाल सकते हो, चाहें तो डेफिनेटली इसमें थोड़ी सी प्याज काट के डाल सकते हो, अदरक ग्रेट करके डाल सकते हो, लहसुन बारीक चॉप करके डाल सकते हो। आटा एक बार सारा इकट्ठा हो गया तो मैंने हाथ साफ़ कर लिए हैं। लास्ट में मिलाएंगे इसमें थोड़ा सा घी, घी डाल करके इसको थोड़ा और फोल्ड कर लेंगे तो और भी अच्छा टेस्ट आता है, पराठे क्रिस्पी बनते हैं और आपका आटा थोड़ा सा नॉन स्टिकी हो जाता है। क्योंकि इसमें सब्ज़ी है ना तो एकदम नॉन स्टिकी जैसा रोटी का आटा रहता है वैसा तो ये नहीं बनेगा, चिपकेगा थोड़ा सा, बट थोड़ा नीड कर लें अच्छे से तो पराठे सॉफ्ट बनते हैं। तो ये तो लग गया हमारा डो तैयार। और इस डो को रेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है, तुरंत ही हम इसके पराठे बनाएंगे। और अगर आपने कैबेज का पानी नहीं निचोड़ा है तो फिर इसमें पानी ना मिलाएं, बल्कि कैबेज में उतना ही आटा मिलाएं जिससे कि एक डो बन जाए, आपको पानी मिलाने की ज़रूरत ना पड़े। अब इसके छोटे छोटे से बॉल ले लेंगे और बिल्कुल पतले पतले इसके पराठे, ये काइंड ऑफ थेपला ही बन रहा है। और हाँ, इसका आटा लगाने में आप चाहें तो थोड़ा बेसन भी इस्तेमाल कर सकते हो, थोड़ी सूजी भी ऐड कर सकते हो, तो वेरिएशन तो आपको कैसा टेस्ट चाहिए उस हिसाब से आप कर ही सकते हैं। अगर आप थेपला स्टाइल कर रहे हैं तो थोड़ा बेसन सूजी आप इसमें मिला सकते हो और ये बिल्कुल पतला बेला जा सकता है, तो बहुत अच्छा इसका you know test आता है। जल्दी से दोनों तरफ से क्रिस्पी क्रिस्पी सा ये सिक जाता है। घी बटर ऑयल में आप इसे जो भी चाहें वो आप इस्तेमाल कर सकते हो और सेक लीजिए। और ये पराठे बड़े अच्छे बनते हैं और टिफ़िन के लिए तो बड़े ही you know appropriate recipe है, बच्चे प्यार से खा लेते हैं। अगर ये कैबेज की मैं सब्ज़ी करती हूँ ना तो सबके नखरे होते हैं और शानू तो शायद खाती भी नहीं, बट मैंने इसका पराठा बना दिया और मक्खन और चटनी के साथ आहा क्या मज़े ही लेकर सबने खाए हैं। बहुत अच्छा बनता है ये वाला पराठा और breakfast के हिसाब से जैसा मैं बता रही थी बहुत बढ़िया है। और ये तो था कैबेज को आटे में नीड करके बनाने वाला पराठा। कैबेज को थोड़ा सा फ्राई करके स्टफ़ भी किया जा सकता है, वो पराठा की रेसिपी भी मैं ऑलरेडी शेयर कर कर चुकी हूँ आपके साथ। अगर आप मेरे vlogs रेगुलरली देखते हो तो वो रेसिपी भी आपको पता होगी। और यहाँ पर मैंने पराठे के ऊपर डाल दिया है थोड़ा सा सफ़ेद मक्खन और खाएंगे इसको चटनी के साथ। आप ट्राई ज़रूर देना, आपको ये बहुत अच्छा लगने वाला है। तो ये तो थी रात की कहानी। अभी नेक्स्ट मॉर्निंग बच्चे तो जा चुके हैं, उनका टिफ़िन मैंने बना दिया था। आज मैं Lunchbox recipe नहीं शेयर कर रही हूँ, कल के व्लॉग में शेयर करोगे। ये देखो छलनी दिखा रही थी मैं आपको, क्योंकि मैं आपको दिखा रही थी कि जो डिश वॉशर है ना उसमें ये छलनियाँ और कांच के बर्तन बहुत ही स्पेक्टेकुलर साफ़ होते हैं। आप हाथ से इतना बढ़िया you know without extra efforts नहीं कर पाएंगे अच्छे साफ़। तो ये है बच्चे स्कूल चले जाने के बाद फिर मैं कैसे काम थोड़े से मैनेज करती हूँ।
काइंड ऑफ दैट रूटीन। तो सबसे पहले बच्चे चले जाते हैं तो हम लोग नाश्ता वाश्ता कर लेते हैं, फिर शर्मा जी office चले जाते हैं और उसके बाद होता है मेरा सफाई करने का सिलसिला शुरू। सबसे पहले मैं किचन से ही शुरू करती हूँ। किचन को थोड़ा वाइप कर लेंगे, प्लेटफॉर्म वगैरह क्लीन कर लेते हैं, बर्तन जगह पे रख देती हूँ, सामान जगह पे रख देती हूँ। उसके बाद बर्तन धोने का काम शुरू होता है। तो मेरे पास एक डोमेस्टिक हेल्प है जो झाड़ू पोछे में मेरी हेल्प करती हैं। बर्तन मैं डिश वॉशर में कर लेती हूँ। तो सुबह में उतने भी ज़्यादा बर्तन हर रोज़ नहीं निकलते, तो मैं क्या करती हूँ, अगर बहुत बर्तन हैं तो मैं डिश वॉशर चला दूँगी। अगर बर्तन उतने नहीं हैं कि मैं डिश वॉशर रन करूँ तो फिर भी यहाँ से सारे बर्तन तो मैं हटा ही देती हूँ। जो जाएंगे डिश वॉशर के अंदर वो वहाँ पे रख देंगे और जो हाथ से धोने हैं वो मैं हाथ से धो डालूँगी। फिर बच्चे स्कूल से आएंगे तो उनके tiffin भी होंगे, फिर हम lunch भी करेंगे, तो वो सभी बर्तन भी मैं डिश वॉशर में डाल के फिर एक बार ही दोपहर में चला देती हूँ। और फिर शाम से लेके डिनर तक के जो बर्तन होते हैं वो एक बार रात में हो जाता है। तो उसी हिसाब से मैंने बर्तन रखे डिश वॉशर में, ज़्यादा नहीं थे, वो भरा नहीं है तो मैं अभी डिश वॉशर नहीं चला रही हूँ। बट जो बर्तन हाथ से धोने हैं वो मैं अभी के अभी हाथ से धो के रख दूँगी। पहले मैं सिंक साफ़ कर लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं बर्तन धोकर रख दूँगी। सिंक आपने देखा मैंने एक पाउडर से धोया है, वो मेरा नॉर्मल जो डिटर्जेंट होता है ना, मैं एरियल इस्तेमाल करती हूँ, उसी से कर देती हूँ। तो उससे क्या है, सिंक भी एकदम बढ़िया साफ़ हो जाता है और ये जो है ना स्क्रब वगैरह ये सब भी अच्छे साफ़ हो जाते हैं। सिंक मेरा हर टाइम ही धुलता है तो उतना कोई बहुत ज़्यादा इसमें गंदगी नहीं जमा होती है, क्योंकि हर बार बर्तन धोने के साथ सिंक एज अ बर्तन मैं धो ही डालती हूँ। तो यहाँ पे जो बर्तन है हाथ से धोने के, देखिए कुछ एक बर्तन है ना वो डिश वॉशर में नहीं जा सकते, जैसे हो गए आपके लकड़ी के बर्तन या ओवर साइज़ बर्तन भी या नॉन स्टिक बर्तन वगैरह भी, तो वो सब नहीं जा सकते हैं, या ऐसे प्लास्टिक के बर्तन जो डिश वॉशर सेफ़ नहीं है, तो उन सबको बचा करके बाकी सारे के सारे लाइक स्टील, कांच, silicone and dish washer safe plastic वगैरह सब चला जाता है डिश वॉशर के अंदर। तो वो मैंने रख दिए हैं जो नहीं जाएंगे, जैसे परात जा सकता था बट ये बहुत बड़ा है इसलिए मैं इसे हाथ से धो डालूंगी। अगर मैं इसको रखती ना तो ये कम से कम चार पांच बर्तनों की जगह ले लेता, हाथ से धोने में तो फटाफट से हो भी जाता है। इसके बाद टाइम है शावर लेने का, तो शावर लेने से पहले मैं कभी अंदर वाला बाथरूम कभी बाहर वाला बाथरूम थोड़ा थोड़ा क्लीन कर देती हूँ। सारा का सारा एक दिन तो मैं कभी कभी ही करती हूँ। वो जो डीप क्लीनिंग वाली बात होती है कि फ्लोर भी मैं सारा साफ़ करूँगी, टाइलें भी साफ़ करूँगी, वो कभी कभी होता है। बट थोड़ा मोड़ा थोड़ा मोड़ा छुटपुट दोनों बाथरूम का कोई ना कोई दिन मैं कर देती हूँ। और इसके बाद क्योंकि शावर ही लेना है तो फिर थोड़ा सा ना दिल में शांति रहती है कि हाँ सब क्लीन हो गया और मैं भी क्लीन हो गई।
और मैं शावर लेकर आई हूँ, मैंने आज बाल भी धोए हैं और उसके बाद थोड़ा सा स्किन केयर कर लेंगे। मैं थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा शावर लेने के बाद चीज़ें नहीं करती क्योंकि मुझे थोड़ा सा ऐसे ही हल्के हल्के रहना पसंद होता है। इनफैक्ट कभी कभी मैं शावर लेके सिर्फ टी शर्ट पहन के बैठ जाती हूँ, फिर जब भी you know काम करना होता है, शाम हो जाती है या ज़रूरत पड़ती है तो फिर मैं सूट वगैरह पहन लेती हूँ। नहीं तो मुझे ज़्यादा करके ना कंफर्टेबल रहना पसंद है, थोड़ी सी एफिशिएंसी बनी रहती है। गर्मी गर्मी फील होती है ना तो कुछ करने का मन नहीं आता है, किचन में जाने का तो मेरा बिल्कुल भी मन नहीं करता। और शावर लेने के बाद है ना आप आपके आईब्रो प्लग कर सकते हैं क्योंकि वो है ना फिर सॉफ्ट हो जाता है, उतना दर्द नहीं होता है। और आपके ब्लैक हेड्स वगैरह अगर आप रिमूव करते हैं तो वो भी शावर लेने के बाद कीजिए, अच्छी तरह से जो you know black heads white heads होते हैं वो निकल आते हैं। मैंने ऐसे ट्राई करके देखा है तो मेरे पे तो ये काम करता है, इसलिए मैं बस आपके साथ शेयर कर रही थी। इसके बाद मैं डियो ज़रूर लगाती हूँ, थोड़ा परफ्यूम अपना मूड अच्छा करने के लिए, and lip balm. Lip balm ज़्यादा करके मेरा वाला जो बेड साइड टेबल है मैं वहीं रखती हूँ क्योंकि दिन में कई बार अप्लाई करने की आदत है मुझे। तो मैंने वॉशिंग मशीन भी सुबह बिल्कुल सुबह लगा दी थी और मैं ना वॉशिंग मशीन लोड रात को करती हूँ, रन सुबह में करती हूँ। तो इससे सुबह सुबह मुझे वो बर्त जो कपड़े रहते हैं ना आ, उनको ढूंढने का, छांटने का, सॉर्ट करने का हेडेक नहीं रहता। आज क्योंकि शर्मा जी के शर्ट्स ही धुलने वाले थे सारे, तो सिर्फ वो ही मैंने आज डाल दिए थे सुबह और ये अभी तक धुल चुके हैं अच्छी तरह से। तो मैं जो पहले से कपड़े सूखे हुए थे उनको हटा दूँगी। आपने देखा मेरा सबसे बोरिंग काम भी आज मैंने कर दिया। कपड़े मुझे फ़ोल्ड करना बहुत बोरिंग लगता है, बट मैं उतारते जा रही थी और फ़ोल्ड करते जा रही थी तो वो काम भी फटाफट से हो गया। वैसे भी कपड़े कम ही थे। और उसके बाद फिर हस्बैंड की जो सारी शर्ट्स हैं इनको मैं हैंगर में डाल करके रखती हूँ। और आजकल तो क्योंकि मौसम ऐसा है तो ये जो स्टैंड है वो अंदर ही रहता है, अदरवाइज़ हैंगर में डालने से ना वो जो फेड से हो जाते हैं ना धूप में कपड़े, वो टेंशन नहीं होती। और office की शर्ट है तो मैं नहीं चाहती कि कोई सी भी ख़राब लगे पहनने के बाद, तो ये भी सुखा लेंगे अच्छी तरह से। बट क्योंकि आज सिर्फ शर्ट्स धुली थी तो जो रेगुलर लोड रहता है हम लोगों का नहाने के बाद जो कपड़े वगैरह निकलते हैं वो बाकी ही थे, तो फिर वो वाले जो कपड़े हैं वो भी धोने ही होंगे, अदरवाइज़ कल के लिए बहुत ज़्यादा कपड़े इकट्ठे हो जाएंगे। तो वो भी इस एक्टिविटी के बाद मैं वॉशिंग मशीन में डाल के वॉशिंग मशीन लोड कर दूँगी।
And they just came from school. खुशी ने तो चेंज कर लिया है, शानू को हर चीज़ थोड़ा आराम आराम से करने की आदत है। भाई कितना शौक है तेरे को ये ड्राइंग करने का, कपड़े चेंज पहले करो, ड्राइंग बाद में करना। How was your school by the way?
हाँ जी मम्मा। अच्छा था मम्मा, आज हम फील्ड ट्रिप पे गए थे।
अच्छा था। हम्म, कल खुशी का फील्ड ट्रिप था यस्टरडे, और आज शानू का था सेम ही जगह पर, और वहाँ उनके पापा उन्हें पहले ही ले जा चुके हैं।
हाँ। हाँ।
लास्ट ईयर या लास्ट टू लास्ट ईयर तुम दोनों वहाँ गए थे ना।
हाँ हाँ।
हमारे घर के पास एक स्टेप वेल है, रानी की वाव है, तो वो थोड़ा छोटा ही है आ, वो वाला से जो कहाँ पे गए थे हम लोग, तो वहाँ पे बीके शर्मा जी को फोटोग्राफी का शौक है ना, तो वन फाइन संडे मॉर्निंग वो इन दोनों को लेके गए थे। मैं घर में बिजी थी काम करने में। इधर तो देख खुशी क्या हुआ। <laughs> तो उस दिन तो इन लोगों को मज़ा आया था, बट खुशी को कल मज़ा आया, शानू की क्लास को आज मज़ा नहीं आया।
हाँ, थोड़ा बहुत गर्मी थी वहां पे, तो उसकी वजह से थोड़ा फन मर गया।
गर्मी हाँ, सारा दिन मौसम ऐसा लगता है कि ठंडा है, बट ठंडी नहीं है, ह्यूमिडिटी बहुत बढ़ गई है। वही मैं बोलती हूँ, फ़ैन एसी चल रहा है तो अच्छा लगता है कि मौसम अच्छा है, बंद कर दो ना तो ह्यूमिडिटी में पसीने बहुत आते हैं।
हाँ। हाँ।
बेटा जा पहले चेंज कर ले, मैं खाना लगाती हूँ, उसके बाद फिर कर लेना ड्राइंग।
हाँ जी मम्मा।
बस अभी हम तीनों मिलकर के करेंगे lunch. ये जो sambhar आप देख रहे हो ना, दाल बच गया था तो उसमें मैंने sambhar पाउडर और थोड़ी प्याज व्याज डाल करके दाल का sambhar कर दिया है। और ये जो चटनी आप देख रहे हो वो ये जो बैटर है ना, इसके साथ बाहर से लेकर आए थे। जो इडलियाँ बनी है ना, ये बैटर था, तो ये दोनों साथ में आए थे, तो इसकी मैंने फटाफट से कर दी थी इडलियाँ। और ये हो गया है हमारा lunch. और इसी के साथ आ गया हम इस वीडियो के एंड पर। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है। इस वीडियो में आपको कहीं भी कुछ भी थोड़ा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक दीजिएगा, and don't forget to like, subscribe and comment most importantly. जल्दी ही मिलूंगी आपसे एक नए वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye.